अब बढ़ती उम्र के असर को कम करने के लिए सीका काई के अनोखे फाइदे इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल योर हेल्थ और ब्यूटी टीप्स को अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सबस्क्राइब कर लिजे और बगल के बेल आइकॉन को क्लिक कीजे जिससे मेरे आने वाले नए वीडियो इसके अपडेट साब सभी को मिलती रहे तो चलिए फ्रेंस वीडियो को अस्टार्ट करते हैं सीका काई सीका काई में एंटी वेक्टिरियल गुन पाया जाता है जो जुडियों और फाइन लाइन को दूर करने में मदद करता है यह जड़ी बूटीन ना सिर्फ बालों के लिए फाइदे मन्दे बलकि स्कीन के लिए भी अच्छी मानी जाती है इसका आयूर्वेद में बहुत महत्वे सदियों से बालों से जुरी समस्याओं को दूर करने के लिए इसका उप्योग किया जा रहा है यह एक ऐसा नैच्रल प्रोड़क्त है जो ज़्यादतर भारतिये घरों में इस्तेमाल होता है बालों को लंबा घना और मुलाइम बनाने के साथ ही तूटते बालों के इलाज के लिए भी सीका काई उप्योगी है लेकिन आपको यह जानकर हैरानी होगी कि सीका काई सिफ बालों के लिए ही नहीं बल्कि तूचा के लिए भी बेहत फाइदेमंद है इस स्कीन की देखवाल के साथ ही तूचा से जुरे रोगों के लिए बड़े पैमाने पर सीका काई का उप्योग किया जाता है यह खुजली और ड्राइ स्कीन जैसी एन विकारों को दूड करने में काफी मदद करता है तो आएए जानते हैं कि सीका का एक क्या है सीका का एक कैसी यह कौन सी ना फैमिली का एक पौधा है यह पौधा भाणियों की तरह दिखता है और ज्यादा तरभारतिये उत्महादीप के उस निकटिवंदिये जंगलों में पाया जाता है इसमें गहरे भूरे रंग की फलियां लगती है इन फलियों को सुखा कर पाड़र बनाया जाता है जिसका रंग डालशिनी की तरह होता है सीका काई बालों के साथ इत्वचा को भी पोशन परदान करता है इसका इस्तमाल विविल प्रकार के हेर और स्कीन प्रोड़क्ट बनाने में किया जाता है एसकेविश के इलाज में कारगर सीका काई एसकेविश जैसी तवचा की समस्या को दुर करने में कारगर है हल्दी को गर्म पानी में भीगो कर पेस्ट बनाएं और सीका काई की फलियों को जला कर पौडर तयार करें अब हल्दी के पेस्ट में सीका काई पॉडर और दूद मिलाएं इसे एंटि सेप्टिक बोडी वास के रूप में इस्तेमाल करें इस से एस केविश की समस्या दूर हो जाएगी दाग धपें करें दूर दो चमच सीका काई पॉडर लें और इसमें एक चमच क्रीम बदाम पॉडर और हल्दी मिलाएं अंद में दो चमच सहर मिला कर इसे बोडिय स्क्रब के रूप में इस्तेमाल करें यह पेस्ट वचा के मृत को सीकाओं को हटा देता है और आपके स्कीन प्र नैचूरल चमक लाने में मदद करता है जुरियों को करें दूर सीका काई में एंटी वैक्टीरियल गुन पाया जाता है जो जुरियों और फ़्ाइन में दूर करने में मदद करता है एक चमच सीकक आई पॉडर में एक चमच हल्दी और सहब मिलाकर पेश्ट तयार करें रोजाना इस पेश्ट को चेरे परस्क्रव के रूप में इस्तेमाल करें बढ़ते उम्री के लच्छन को दूर हो जाएंगे और आपकी तोचा जिवान दिखेगी इस तरह यह उनों से भड़कू यह जरीबूटी ना सिर्फ बालों के लिए फायदे मंदर बलकि तोचा से जुरी समस्याओं को भी तूर करने में असरदार है तो फ्रेंज आप सबको मेरा यह वीडियो कैसा लगाए आप मुझे कमेंट करके बताएए और अगर आपने मेरे चैनल योर हेल्थ और ब्यूटी टिप्स को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजे और बगल के वैल आइकॉन को क्लिक कीजे जिससे मेरे आने वाले नए वीडियो के नुटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे और अगर आपने अभी तक मेरे पिछले वीडियो को नहीं देखा है तो मैंने डिस्क्रीप्शन बॉक्स और आइवटर पर लिंक दे दी है आप जाकर देख सकते हैं